योड़ी स्टूडी वीज़ा भी जा एख दो पुछ रहने कि आसी कैनेडा लिलिजिबल नहीं हो पार हैं और अस्ट्रेलियल इलिजिबल नहीं हो पार हैं कि आसी जर्मनी स्टडी वीजा लिपलाई करिए की जंगियों ऑप्शन सानू मिल साइदियाने स्टूडेंट दे मानविच सवाल तटे इस सारे होंदेने ते असी अपनी ड्यूटी समझ यहां कि जो भी सवाल साडे को लांदा है उसको लेके एक एक्सपर्ट सला तो आडेना जरूर असी सांजी करिए ते आज दी वीडियो खास वरते इसे ते है कि जर्मनी स्टडी वीज आखिर है कि कौन सुट्रेंट अप्लाई कार सागदे किस तरह दी प्रोफाइल दे लेई बेस्ट ओप्शन आपा मान सागदे और केडी कडी गलन दत्यान राके तुसी जर्मनी स्टडी वीजा ली अप्लाई कार सागदे और किस तरह दे वीजा सेक्सेस रिट वी एथे स्वागते जी सारें, नहीं है हर दोविचे पूरी इंफ्रमेशन तो अडियानाल सांजी करंगे डिचेंडे ऑडियास कार एडियानी स्टडी वीजा लेके तुसी जर्पर्ट से लाज सुड़न नू एक इक पॉइंट के जह हो डिसीजन लेते, ने जर्मनी स्टडी वीजा करना है क्योंकि आपा हुंदी काल करिए बहुत सुडेंट्स अरुजान आपा देख रहे हैं सुडेंट अप्लाई भी का रहे ने वीजा वी आ रहे ने तक किस तरह दी ऑप्शन तुसी आज दे समय विच मान देओ जर्मनी स्टडी वीजा नो को जर्मन जो है इस टाइम ते ढूंस्ट वी कंट्रीं मुली कंट्रीं जला ने विकन वाली कंट्रीं सेकें बॉस्ट प्रेसरे बल्लों कंट्रीं अमंग इंटरनाशनल स्टूड़न्स ठीक है सो जर्मन बेसिकली फेमस का दे वस्ते है टेक्निकल प्रोग्राइम्स दे लई और एड्मिन सेक्शन दे लई क्योंकि जिन्या भी वड़ी वड़ी और डिया कंपनीज ने जिमें BMW, Mercedes और डी यह सारी यहां दा हब है जर्मन सो कोई भी स्टूडेंट है जिदा PTE यहां IELTS यहां TOEFL दा स्कोर काट है या फिर तोड़ी परसेंटेज किते ना किते 50% है लास्ट स्टाडी चो तुसी जर्मन दली अप्लाइगार सकते हो नॉमिनल फी स्ट्रक्चर है रीजन बहाइंड क्योंकि पब्लिक युनिवर्सिटी इज वे वाफ दिंदिया ने टूशन फीस दे अगर प्राइवेट युनिवर्सिटी च वी तवाड़ी प्रोफाइल इलीजिबल बन दी है तो ओदे च वी नॉमिनल चार्जिज ने कोई बहुत जादा फीस नहीं है 6 लाख तो लाएक 8 लाख चो तुसी आपड़ी एक साल दी पड़ाई है जड़ी हो पूरी गार सकते हूं ठीक है एंड कोई एप्लिकेशन फीस नहीं है टूशन फीस तुसी पे करनी हुन दिया इस तो इलावा एक साल दा लिविंग एक्सपेंस दिखाने है जिमें आज दे टाइम ची किया हर एक कंट्री दे विच किया तो अनूँ फंड्स दिखाने पेंदिया है एदन दा जर्मनी कोई स्ट्रक्चर नहीं है तुसी आपना ब्लॉग्ड अकाउंट ओपन करो साल दी टूशन फीस दो अमबेसी नूँ अपलाए करो ते अपना वीजा जड़ा ूँ तुसी लै सकते हो इस टाइम ते जो वीजा सक्सेसरेट जर्मनी दा चल रहे हो 99 परसेंट है इस तो इलावा जर्मनी फेमस है employment वस्ते, जर्मन दे वीच इस टाइम ते 98% employment है, जो student German University तो study कर दे है, उनों employment मिल दी है, ओ in country, off-site दी country, किते भी होना नों मिल सकती है, scholarship discounts बहुत वधिया options है, जर्मन दे कोल 15% तो लाइके 40% तक दी scholarship मिल दी है students नो, इस तो इलावा सब तो वधिया जो plus point है, German study visa दा, चैनेगन visa मिल दा है, जिदे 99 countries बच्चा बिना visa तो travel कर सकते है, किसे भी country दे वीच ठीक है, एस अब तो बड़ा plus point है, moreover, post-study work rights बहुत वधिया ने जोमनी दे, तुसी 18 मिने दा post-study work search visa है, जड़ा, ओ apply कर सकते हो, इस तो इलावा, blue card दी option भी है student दे कोल जे, तो फिनिश दी study, तुसी blue card सिद्धा means 4 साल दा work permit apply कर सकते हो, और PR दिया बहुत वधिया options रहे, means student किसे भी country चो तो अड़ी profile eligible नहीं बन रही, तुसी जर्मनी दे विच अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि जर्मनी केतना दी destination है, जिदे चा तानू number of opportunities मिल रही है, तुसी cut fees दे, आ जिदे student अगर apply करना चान, और जरूर है दसना कि आप जदो visa success rate दी गाल कर दिया था, किनी ratio वीच positive result देखे जान देने, ओके, सो जी आपा intake दी गाल करिये, ता public university दे सिरफ दो इंटेक ने, एक है summer intake, second winter intake, public university दी application opening and closing दीया, कुछ deadlines ने, ठीक है, and अगर private university दी गाल करिये, त सब तो बड़ी flexibility है थे rolling intakes है, means तुसी January, February, March, April, हर एक university किसे ना किसे intake जो तो अनो programs जो प्रोग्राम जो प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, अगर visa success rate दी गाल करिये था, इस time ते जर्मन दा जो visa success rate है, ओ 99% आ रहे है, high commission तो, ठीक है, चाहे तुसी bachelor दे लेए अप्लाय कर रह हो, visa इस time ते high notes ते ने, ठीक है, जिवे तुसी क्या rolling intakes ने, ठीर सारे ने, ते student तो अपना processing time किना month के चलना चाहिए और किसी भी, जिस भी intake लिए उप्लाई का रहे है, ते किना time पहला अप्लाई जरूर कार देना चाहिए, 2-3 month before, ठीक है, दो तो 3 मिने पहला तुसी apply करो में इदिच APS है, मेंज अबैसी तो अपने documents verify करवाने है, जि अपने कोल APS certificate है तो अपने कोल 1 month दे अंदर अंदर सारा process जड़ाओ, complete हो जाना है, अबैसी जो है, ओ एक मीने ताइम ज़रूर ला रही है, ता अपा on and average आपा 3-4 मीने ताइम लगे चल सकते हैं, ठीक है, ते एक हो जड़े student से सवाल होंदे है, चंगी प्रोफाइल जाना दे, scholarship programs किस तरा दे जर्मनी study visa वेज students हो मिल साकते हैं, देखो सब तो वधिया question है है, जि में public university है, ओध institution fees है, जो वेवाफ है, means nominal charge ने, 1 साल दी fees टाई तो 3 लाख भी आंदी है, ठीक है, अगर ओधी private university दी गल करिये तब 5,5 लाख तो लाएके, 9,10 लाख दी आराउंड ही fees है, एक साल दी, scholarship है, जड़ा ओवी परसेंट, असल चे थे scholarship नी मिल दिये थे, डिसकाउंट मिल दा हर एक student नो, चीक है, scholarship इक अलग पाट है, डिसकाउंट इक अलग पाट है, reason behind public universities, वेवाफ है ता private universities, हर एक स् student नो, मिल दा है, beat, student 50% वाला आ रहे है, चाहे हो 80, 90% वाला student आ रहे है, जी, जी, ठीक है, बिल्कुल ते, जिमें, आपा गाल करिये, जड़े कोई student नो, किसी कंट्री तो अगर refuser मिल चुकी है, ओ भी apply कार सादेने है, उना दे भी चंगे चांसिस आपा मान साख दें, बिल दा कम नहीं बन रहे है, तुसी जर्मनी अप्लाई कार सकते हो, और जर्मनी दा वीजा इस टाइम ते 100% चाल रहे है, ठीक है, ओ दा reason ही है कि तुसी, for example, किसे भी country तो तुसी reject हो गए हो, तो अड़े कुल 4 refusal है, 5 refusal है, you can apply for Germany, ठीक है, कोई ओ दा study gap नहीं है, मतलब study gap acceptable है, सि ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ते overall students जरूर समझ गए होने कि overall आज दे time वी ची कचंगी option मान साख दे हैं, खास सर्थ उना students ली जिना दी refusal इक वार नी दो वारी हैं, कुछ जारा वार भी आ चुकी है, study gap है चुकी है, उना दे लही वी, वैसे भी overall जिमेके किरन जी ने दस्या साख दे हो, studies care education दे, चंडीगड office विजिट कार साख दे हो, पूरी information अगर तुसी अपने documents दी assessment करवा के लाना चाहन दे हो, के तो अडेली केडे best courses ने, केडी जगा तुसी apply करो, पूरा procedure step by step समझना चाहन दे हो, ता विजिट कारके तुसी सारा process जरूर समझ साख दे हो, otherwise जो है पंजाब देवी जलंदर अतेल उध्याना विच वी इना देओ office ने, तेजय कर तुसी किरन जी नो मलना चाहन दे हो, ता चंडीगड office विच ही तुसी इना नो मल साख दे हो, कोई सवाल होन ता तुसी comments जरीए साधना सांजे कार साख दे हो, तांकि उना topics से भी ऐसे अगों होर informative videos बनाईए और students नो aware करके पूरी जानकारी उना तक पहुंचा सकीए, बहुत बहुत थैंक्स किरन जी है पूरी information जोड़ी तुसी आज जर्मनी study visa नो लाएके जित्ती है students नो aware किता है, अगों यसी students लही से तराना होर informative videos लाएके आंदिर हमागे, फिलहाल लिद